ChatGPT ने हर एक गरीब सॉफ्टवेयर डेवलपर की धोती खोल के रख दी है तो दुनिया जानती है। लेकिन आज मैं आप लोगों को ChatGPT से एक वेबसाइट बना के दिखाऊंगा। देखते हैं कि क्या हम लोग ChatGPT की सहायता से एक वेबसाइट बना सकते हैं कि नहीं बना सकते। तो चलो यार कंप्यूटर स्क्रीन में आ जाओ। सबसे पहली बात तो ये मैं आपको बता दूं कि मैं यूज़ करता हूँ टेलविंड सीएसएस का, तो मैं यहाँ ChatGPT से भी एक्सपेक्ट करूँगा कि ये मुझे टेलविंड सीएसएस में बना के दे, मेरा काम टेलविंड सीएसएस में करके दे। तो मैं यहाँ पर आ गया हूँ play dot Tailwind C S S dot com. अगर आपको नहीं पता play dot Tailwind C S S dot com क्या है, तो ये सिंपली यहाँ पर आप अपनी टेलविंड सीएसएस लिख कर शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ। जैसे मान लो मैंने एक यहाँ पर डिव टैग बनाया और मैंने यहाँ पर हैरी लिखा। मान लो ये बहुत अच्छी वेबसाइट होती है और मैं इसको शेयर करना चाहता, तो मैं शेयर पर क्लिक करके ये जो यूआरएल है ये कॉपी करके अपने किसी दोस्त को भेज सकता हूँ। काफ़ी बढ़िया चीज़ है। अब मैं अभी क्या करूँगा, यहाँ पर ChatGPT में जाऊँगा, chat dot open A I dot com, और मैं लॉगिन हूँ ऑलरेडी अपने ओपन ए आई अकाउंट में। मैं इससे ये कहूँगा कि यार मुझे एक लैंडिंग पेज बना के दो मेरी ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखूंगा write a Tailwind C S S code to build an e commerce, build a landing page for an e commerce website, ठीक है, फॉर एन ई कॉमर्स वेबसाइट। ऐसे बहुत सारे काम करके मैंने फाइवर में पाँच पाँच डॉलर कमाए हैं कॉलेज में। बट आज की तारीख में अगर ये ChatGPT कर देता है तो भाई मतलब समझ रहे हो, जो छोटे फ्रीलांसर्स हैं उनकी जॉब कहीं ना कहीं खतरे में है यार, है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी टेलविंड सीएसएस में इसने यहाँ पर इंक्लूड कर दिया टेलविंड सीएसएस। तो एक्चुअली क्या है ना कि मुझे टेलविंड सीएसएस यहाँ पर नहीं चाहिए होगी। उसका रीज़न ये है कि uh, जो ये प्लेग्राउंड होता है इसका टेलविंड सीएसएस का, uh, उसमें ऑलरेडी ये लगी हुई होती है, इसकी टेलविंड सीएसएस ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है। तो यहाँ पर ही जनरेट कर रहा है कोड को, मैं वेट कर रहा हूँ इसके कोड के जनरेट होने का। देखते हैं कैसा बनाता है। आ, मैं यहाँ पर बस आ, देखना चाहता हूँ कि यार ये कुछ बना पाता है कि नहीं बना पाता है। आ, इसने मतलब image S R C is equal to Tailwind U I dot com से कोई इमेज भी उठा ली है, वाह नाइस। तो मैं ज़रा इसका वेट करता हूँ जनरेट होने का। इसके काफ़ी बड़ा जनरेट कर रहा है लगता ही है। पता है ChatGPT में क्या है ना कि इन लोगों ने कुछ ऐसा कर रखा है जिससे कि इसकी जो लेंथ होती है आउटपुट की वो इन्होंने कैप कर रखी है, और शायद इसलिए कर रखी है क्योंकि इनको कंप्यूट पावर कोई मतलब कोई ऐसा प्रॉम्प्ट ना डाल दे कि भाई दस हज़ार वर्ड्स का दस हज़ार बार ऐसे जनरेट करो, ऐसे ना लिख दे कोई, तो वो जनरेट करता रह जाएगा और इनकी जो बैंडविड्थ है वो बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाएगी। तो शायद इस वजह से, ताकि सब लोग फेयरली यूज़ कर पाएँ ChatGPT को, हो सकता है इसलिए इन्होंने ये लिमिट्स लगा कर रखी हों। बट अभी हमारा जो कोड है वो अभी तक जनरेट हो रहा है, तो यार वेट करते हैं इसके जनरेट होने का। तो मैं इसके जनरेट होने का वेट करता हूँ, फिर वापस आता हूँ। तो यार ये जनरेट हो चुका है, अभी इसने कोड जनरेट कर दिया है, तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर मैं एज इट इज़ पेस्ट करता हूँ और देखता हूँ कि इसने क्या बनाया है। तो वाओ यार, इसने काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्सिव पेज बना दिया है। और क्या ये यार लेकिन ये काफ़ी खाली नहीं है, इसमें सिर्फ नैव बार है, ये क्या चल रहा है? आ, नहीं यार, I am not impressed at all, बिल्कुल भी मैं इम्प्रेस नहीं हूँ। बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम आ, बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स का इस्तेमाल करके इसको बना सकते हैं। एक्चुअली अटक गया शायद, इसने पूरा कोड जनरेट ही नहीं किया, यहाँ पर अटक गया ये। एक्चुअली करने वाला था जनरेट, बट इसने किया नहीं जनरेट। तो मैं एक काम करता हूँ, सेम चीज़ मैं इससे माँगता हूँ, ओपन ए आई प्ले ग्राउंड से माँगता हूँ। मैं कहता हूँ कि सेम क्वेश्चन दूंगा मैं। अ, अगर आपको नहीं पता ओपन ए आई प्ले ग्राउंड के बारे में, तो बेसिकली दूसरे मॉडल्स को यूज़ करके आप लोग यहाँ पर, अ, इसको काम में ले सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि write a Tailwind CSS code to build a landing page for an e commerce website, और मैं मैक्सिमम लेंथ को काफ़ी बढ़ा दूंगा, मुझे बहुत ज़्यादा कोड चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो मैं सबमिट करूँगा और सबमिट जैसे ही मैं करूँगा, ये कोड जो है इसने लिखना शुरू कर दिया है और ये इसने कोड जो है वो लिखना शुरू कर दिया। अरे ये किस तरह से कोड लिख रहा है? तो इसने मुझे ये जनरेट करके दिया। मैं इसे कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। इनफैक्ट मैं पता है क्या करूँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा इसको, आ, इस डिव के यहाँ पर मैं यहाँ पेस्ट करूँगा इसको। और यहाँ पर पेस्ट करने से क्या हुआ कि ये ऐसे आ गया, कोई बात नहीं। आ, मैं एक काम करता हूँ, मैंने इसको ऐसे कर देता हूँ और अब मैं इसको कॉपी करके यहाँ पर ले आऊँगा, इसको कंट्रोल जेड करूँगा, अब यहाँ पर ले आऊँगा। समझ लो आप मैंने क्या किया यहाँ पर। अब पता है दिक्कत क्या हो गई यहाँ पर, दिक्कत ये हो गई कि यहाँ पर अभी इसके डिव्स जो है वो बंद नहीं है। काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं यहाँ पर दोस्तों। इनफैक्ट अगर मैं आप लोग को ये वाला जो दाविंची ने मुझे जनरेट करके दिया है उसको दिखाऊं तो आप देखो ये कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रही है। तो ये बात तो क्लियर है कि यार अगर मैं ये वाले इनपुट को, यानी कि ये जो मैंने कोड उठाया है, मैं अगर इसको कॉपी करूं और इसको यहाँ पर पेस्ट करूं, इनफैक्ट मैं इसको फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करता हूँ यहाँ पर अभी, और ये करने के बाद मैं अगर इसको यहाँ पर पेस्ट करूँ मान लो, और ये अभी पता है क्या दिक्कत है यहाँ पर, दिक्कत ये आ रही है कि इसका जो नैव बार है वो यहाँ स्टार्ट हो रहा है और इसका नैव बार कहीं ख़त्म ही नहीं हो रहा है, दिक्कत ये आ रही है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जब तक अपने आप को बंद होना मांगता है इसको मैं बंद करता रहता हूँ। हाँ अब ठीक है, देखो यार इसने कितनी बढ़िया जनरेट कर दी वेबसाइट। तो क्या ChatGPT वेबसाइट जनरेट कर सकता है? यस, ChatGPT वेबसाइट जनरेट कर सकता है यार। देखो कितनी खतरनाक वेबसाइट जनरेट कर दी। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ write code for a Tailwind CSS slider with images, ठीक है, देखता हूँ। अब ChatGPT जो है वो पता है क्या करता है, आपके कॉन्टेक्स्ट को याद रखता है कि आप क्या कर रहे थे। और देखो इसने यार लिखना शुरू कर दिया स्लाइडर। तो वेट करता हूँ इसके स्लाइडर के कोड के जनरेट होने का, और फिर इसको मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ रखने वाला हूँ। तो यहाँ पर एक स्लाइडर आएगा मेरे और नीचे ये आएगा, और ये रिस्पॉन्सिव है दोस्तों, रिस्पॉन्सिव है, देख रहे हो? वाओ यार। हाँ मुझे पता है शॉप नाउ लर्न मोर, थोड़ा इसमें मैं पैडिंग दे सकता हूँ, इतना तो मैं कर ही सकता हूँ यार। देख रहे हो कितना इसने 95% काम तो कर ही दिया मेरा, जो कि बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है यार। देख रहे हो, this is really very impressive.
एक ए आई टूल ये कर पा रहा है, बहुत बड़ी बात है यार, बहुत बड़ी बात है। तो वेट करते हैं इसके जनरेट होने का और फिर मैं वापस आऊँगा। ऑसम ऑसम ऑसम, इसने जनरेट कर दिया कोड। अब मैं इसको कॉपी करने वाला हूँ यहाँ पर और यहाँ पेस्ट करने वाला हूँ। ओ वाओ यार, wow wow wow, this is amazing. ये लेकिन स्लाइडर नहीं है बाय द वे, ठीक है। ये यहाँ पर इसने जो कार्ड्स हैं वो जनरेट किए हैं, बट I am impressed यार, I am impressed, काफ़ी बढ़िया जनरेट कर दिया इसने। ये स्लाइडर तो नहीं है बट ये रिस्पॉन्सिव है और ये कार्ड्स बहुत धमाकेदार है यार। वाओ यार, दिस इज़ अमेजिंग यार, दिस इज़ अमेजिंग. शायद मैं इसको ठीक करवा सकूँ ChatGPT को बोलकर कि यार मुझे कार्ड्स नहीं चाहिए, I don't need cards, I need image slider. और देखते हैं ChatGPT क्या जनरेट करता है Tailwind C S S slider with images. अभी शायद ये जनरेट कर रहा है, मैं वेट करता हूँ इसके जनरेट होने का और फिर वापस आता हूँ। यार पता है क्या, ये ना जनरेट करते करते रुक गया। कंटिन्यू जनरेटिंग द कोड मैं लिखता हूँ एक बार, शायद ये यहाँ से कंटिन्यू करे। ओ वाओ, इसने कंटिन्यू कर दिया, वाओ। अच्छा ये बात बहुत लोगों को पता नहीं होती है, पता है। यहाँ पर देखो इसने यहाँ जनरेट करते करते रुका था, बट उप्स, मैं आप लोग को स्क्रीन नहीं दिखा रहा हूँ यार, सॉरी, मैं अपनी शक्ल दिखा रहा था, ठीक है। देखो यहाँ पर आ, मैंने क्या किया, इसने ना एक्चुअली जनरेट करते करते यहाँ पर रुक गया था, तो मैंने क्या किया कि इसको बोला आ, कि कंटिन्यू जनरेटिंग द कोड, और इसने जो है ये जनरेट करना शुरू कर दिया। वाओ यार, वाओ, अमेजिंग। अभी कह रहा है कि यार करस्पॉन्डिंग सी एस एस कोड यहाँ पर है, और ये सी एस एस क्यों लिख रहा है, मैंने टेलविंड में बोला था लिखने के लिए, बट दैट्स फाइन यार, दैट्स फाइन. मैं इसको कॉपी करूँगा अभी और अब यहाँ पर लगाने वाला हूँ। मैं इसको कहाँ लगाऊंगा, मैंने एक्चुअली जो स्लाइडर है वो कहाँ पर लगाया था, यहाँ लगाया था, कहीं यहाँ लगाया था, हाँ। अब मैं यहाँ पर ये वाला स्लाइडर यहाँ लगाऊंगा, ठीक है। और अब देखता हूँ ये यहाँ पर मैंने लगाया था, कुछ हुआ क्यों नहीं। उप्स, मैंने एक्चुअली सेम चीज़ लगा दी शायद। आ, हाँ मैंने सेम चीज़ लगा दी, हाँ। अब मैं अगर हैरी लिखूँ यहाँ पर तो कहाँ पर आएगा, ओके यहाँ पर आ रहा है। उप्स, मुझे क्या करना है कि इतने सारे प्रोडक्ट्स एक्चुअली उनसे पहले लिखना है। अगर मैं यहाँ पर हैरी लिखूँ, मैं बस ये ट्रैक कर रहा हूँ कि कहाँ पर हूँ मैं, यहाँ पर स्लाइडर में डालना चाहता हूँ, हाँ ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, स्लाइडर का कोड यहाँ पर लेकर आऊँगा। तो ये था स्लाइडर का कोड, हाँ ये ये है स्लाइडर का कोड, और ये मैं अब यहाँ पर रखूँगा। एंड वाओ यार, इसने काफ़ी हद तक कर दिया है इसको, बट ये यहाँ पर अटक गया था, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पर और यहाँ पूरा करता हूँ इसको। ये जो नेक्स्ट इमेज से इसने जनरेट करना शुरू किया था। And can you see this, ये अभी इसकी जो JavaScript है वो चल तो नहीं रही है, बट यार इसने काफ़ी हद तक काम कर दिया। थोड़ा बहुत अगर मैं दिमाग लगा लूँगा ना इसमें तो ये काम कर जाएगा। And I am not sure कि ये JavaScript चलाता भी है कि नहीं, ये शायद JavaScript नहीं चलाता है, Tailwind C S S playground JavaScript नहीं चलाता है जहाँ तक मुझे लगता है। तो मैं काम करता हूँ, JavaScript को क्या मैं यहाँ पर चला सकता हूँ, पता नहीं यार, बट अगेन इसने काफ़ी हद तक यार ये काम कर दिया। तो यार ChatGPT ने ये देखो प्रीवियस नेक्स्ट वाले बटन्स भी यहाँ पर है। अब ये सी एस एस जो है जो इसमें यहाँ पर लिखी हुई है नीचे करस्पॉन्डिंग सी एस एस, अगर मैं इसको भी ऐड करूँ अंधाधुन तो क्या होगा, ये भी देख लेते हैं एक बार। तो मैंने यहाँ पर ओ वाओ, सी एस एस ऐड करने के बाद और भी बढ़िया हो गई कहानी, देख रहे हो आप लोग। अब ये क्या है ना कि मेरे हिसाब से अगर हम लोग इसमें JavaScript चलाएंगे तो काफ़ी हद तक जो है ये काम करना शुरू कर देगा, ऐसा मुझे लगता है। तो अगर मैं यहाँ पर कंसोल में चलाऊँ ये script I am not sure ये काम करेगा कि नहीं, क्योंकि ये इस पेज के करस्पॉन्डिंग चलेगा, ना कि इस पर्टिकुलर फ्रेम के करस्पॉन्डिंग। ट्राई करने में क्या जाता है यार। तो ये यहाँ पर कह रहा है कि नॉट रीड प्रॉपर्टीज ऑफ नल, नहीं चल रहा है, ठीक है कोई बात नहीं। बट यार कैन यू बिलीव कि यार आज की तारीख में एआई क्या क्या कर सकता है। देख रहे हो कितनी बढ़िया साइट, मतलब थोड़ा बहुत मैं अगर इसमें दिमाग लगाऊँ ना तो मैं इस वेबसाइट को काफ़ी खतरनाक बना सकता हूँ। तो यार this is the power of AI. मैंने कुछ ऐसा ट्राई नहीं किया था काफ़ी टाइम से, मैंने सोचा ट्राई करूँ यार, अंधाधुन बिना किसी नॉलेज के एक के बाद एक कॉपी पेस्ट मार के यार हम इतनी अच्छी वेबसाइट बना सकते हैं ChatGPT से आज की तारीख में। कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे बताना, और कुछ नई चीज़ें ट्राई करना यार, मुझे बताना कि आपके केस में क्या रिजल्ट मिला आपको, क्या आप कुछ अच्छी चीज़ जनरेट कर पाए ChatGPT की सहायता से या नहीं, मुझे बताना। इनफैक्ट आप लोग कुछ और जनरेट करने की कोशिश करना, जैसे कि एक ब्लॉग वेबसाइट या फिर कुछ। लेकिन एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, ChatGPT इतना भले ही कर ले, लेकिन लॉजिक वगैरह नहीं लिख पाएगा। लॉजिक, कस्टमाइजेशन, ये सब आपको खुद करना पड़ेगा। तो डरने की कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है कि ChatGPT आ गया तो आपकी जॉब जा चुकी है। बट अगेन आपको यू शुड बी अवेयर कि क्या आपके लिए एआई कर सकता है। अब अगर आप दो दिन वेस्ट करके ये बना रहे हो, हो सकता है कोई दूसरा इंसान दो मिनट में ChatGPT से ये बना दे, तो कहीं ना कहीं उसके पास एज है ना। तो ये एज आपके पास होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए क्या काम मैं एआई से कर सकता हूँ और क्या काम मैं एआई से नहीं कर सकता, कि इसमें मुझे खुद से दिमाग लगाना पड़ेगा। सो आई होप कि आप लोग को अच्छा लगा ये वीडियो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.